सेशन जो है वो बहुत ही सिंपल चैप्टर पर है, नाम है केमिकल बॉन्डिंग। हाँ, आप सोचेंगे सर ये बॉन्ड क्या है, कहीं ये जेम्स बॉन्ड तो नहीं है, कहीं ये फेवी बॉन्ड तो नहीं है। हाँ, आपने फेविकोल तो यूज किया ही होगा, जो चीजों को चिपका देता है, चीजों को अट्रैक्ट करता है। हाँ, कोई भी दो सरफेस चिपकाना होता है आप यूज करते हैं फेविकॉल। चलिए अब आपको इसकी जरूरत नहीं पड़ेगी, अब आपको जरूरत पड़ेगी केमिकल बॉन्ड की। सर ये क्या होता है? एक ऐसा बॉन्ड जो एटम्स के अट्रैक्शन से पैदा हो, इसीलिए इसका नाम है केमिकल बॉन्ड। सर एटम्स एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगे, ऐसा क्यों करेंगे? क्यों एटम्स एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेंगे? तो एटम्स अट्रैक्ट करेंगे क्योंकि एटम्स की आउटर मोस्ट शेल, जिसको हम वैलेंस शेल के नाम से जानते हैं, या आउटर मोस्ट शेल, हाँ आउटर मोस्ट शेल जिसको हम वैलेंस शेल कह रहे हैं, उसको वो कंप्लीट करना चाहते हैं। सर ऐसा क्यों है? क्यों वो आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट करना चाहते हैं? कोई लॉजिक है उसका? हाँ, बहुत बेसिक लॉजिक है। ऑल एलिमेंट्स, हाँ all elements in order to stabilize want to achieve octet configuration. क्या चाहते हैं? ऑक्टेट मतलब अपनी आउटर मोस्ट शेल को कंप्लीट एट बनाना चाहते हैं। हाँ, अगर पहला पहली शेल ही ना हो तो सेकंड थर्ड फोर्थ जो भी शेल हो उसको एट तक ले जाना चाहते हैं। हम इसे कहते हैं ऑक्टेट कॉन्फ़िगरेशन अर्थात स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन ले जाना चाहते हैं। इसके लिए क्या करना पड़ेगा? अब इसके लिए उनके आइदर लूज या गेन करना पड़ेगा या ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स करना पड़ेगा। समझ गए? और इसी के की वजह से क्या होगा, इनके बीच में बॉन्ड बनेगा। हाँ, जैसे तुम्हारे और मेरे बीच में एक बॉन्ड बन गया है। तुमने मुझे, यस, आप सबने मुझे सलाह दी, आप सबने मुझे बताया कि कहां आज के वीडियो में लैक हो रहा है, कहां आज के वीडियो में प्रॉब्लम आ रही है, और आपकी सलाह को मानते हुए हमने क्या किया, इसमें बेटरमेंट किया। हर बार ऐसा होगा। ये एकमात्र चैनल है SirTarunrupani जहां पे आपको एक्सक्लूसिव कंटेंट एब्सोल्युटली फ्री मिल रहे होते हैं, न सिर्फ लेसन वीडियो के रूप में बल्कि नोट्स, क्लासेस और हर कुछ, हर कुछ, every session, every doubt clearing session, every notes absolutely free मिलने वाले हैं। कहां मिलेंगे आप पूछ रहे हैं, तो मैं बता दूं आपको TELEGRAM CHANNEL हमारा ज्वाइन कर लेना चाहिए। और हमने एक ऐप भी बना लिया है, हाँ, SirTarunrupani के नाम से एक ऐप बना लिया है। इस ऐप पर आपको स्टोर मटेरियल पे जाना पड़ेगा, वहां पर ये सारे नोट्स भी डिजिटल फॉर्म में आपके पास अवेलेबल होंगे। तो जब केमिकल बॉन्ड की बात करते हैं तो हम अट्रैक्शन की बात करते हैं, और क्योंकि अट्रैक्शन एटम्स के बीच में है इसीलिए इसका नाम है केमिकल बॉन्ड। जेम्स बॉन्ड नाम नहीं है और ना तो फेवी बॉन्ड नाम है। तो जब ये बॉन्ड होता है तो electrostatic force of attraction. Sir ये कौन सा फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है? पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस के बीच में जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है उसे इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं। अपोजिट चार्जेस के अट्रैक्शन को इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन कहते हैं, जिसकी वजह से ये बॉन्ड बनता है। तो शेयरिंग हो चाहे ट्रांसफर हो, ये दो बेसिक वजह है जिसकी वजह से क्या होने वाला है, केमिकल बॉन्ड बनने वाला है। आइए तीन type of chemicals on the basis of bond समझते हैं। पहला केमिकल बॉन्ड है आयनिक बॉन्ड। हाँ, पहला है आयनिक बॉन्ड, जिसको हम इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड भी बोलते हैं। हाँ सर, ये आयनिक नाम क्यों है इसका? अरे भाई उसमें आयंस होते हैं, चार्ज पार्टिकल्स, पॉजिटिव चार्ज हो जाएगा हम कहेंगे कैटायन है, नेगेटिव चार्ज पार्टिकल है हम कहेंगे एनायन है। हाँ, मेटल्स पॉजिटिव होते हैं, याद रखिएगा। तो ये कैसे बनते हैं आयनिक? मेटल और नॉन मेटल के ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनते हैं। कीवर्ड क्या है? इलेक्ट्रॉन का ट्रांसफर होना। Keyword is transfer of electron. दूसरा कीवर्ड क्या है? मेटल और नॉन मेटल के बीच में। मेटल का एग्जांपल सोडियम ले लूं, नॉन मेटल का एग्जांपल क्लोरीन ले लूं, तो इन दोनों के बीच में जो बॉन्ड होगा वो आयनिक बॉन्ड होगा। क्यों? क्योंकि एक मेटल है और एक नॉन मेटल है, और क्या बन जाएगा? Sodium chloride. Similarly magnesium chloride. कोई दो आयनिक कंपाउंड तुम बताओ मुझे। हाँ, जो मैंने यहां लिखे हैं उसको नहीं बताना है, तुमको बताना है, अभी लाइव बताना है। अगर मेरे साथ लाइव हो सेशन में तो लाइव मुझे बताओ दो आयनिक कंपाउंड्स। हाँ, आयनिक मतलब इलेक्ट्रोवेलेंट भाई, एक मेटल और एक नॉन मेटल को बस जोड़ दो, बन जाएगा आयनिक कंपाउंड। आपको बताना है अभी। चलिए, जब तक मैं आगे लिख बता रहा हूं आप टाइप करते जाइए आंसर्स को। दूसरा आता है कोवेलेंट बॉन्ड। सर ये कैसा बॉन्ड है? एक ऐसा बॉन्ड जो नॉन मेटल और नॉन मेटल के शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। कीवर्ड फिर से याद करिए, कैसे बनता है? नॉन मेटल और नॉन मेटल के बीच में बनता है, इसमें मेटल नहीं होना चाहिए। और दूसरा कीवर्ड क्या है इसमें? इलेक्ट्रॉन्स के शेयरिंग होती है। और एग्जाम्पल हाइड्रोजन और ये क्लोरीन, हाइड्रोजन क्लोराइड बन गया, हाइड्रोजन भी नॉन मेटल है, क्लोरीन भी नॉन मेटल है, बन गया। Similarly ammonia, nitrogen and hydrogen, दोनों एग्जाम्पल है एक कोवेलेंट बॉन्ड का। आपको देना है दो कोवेलेंट बॉन्ड का एग्जाम्पल देना है, मैंने जो लिखा है उसके अलावा। चलिए आगे बढ़े। देखिए, अगर साथ में मिलके आप मेरे साथ अगर इस तरह से लाइव सेशन को शेयर करेंगे, लाइव सेशन में साथ में आंसर्स देंगे, I am very very sure कि आपको फिर याद नहीं करना पड़ेगा, दोबारा पढ़ना नहीं पड़ेगा, इसकी मैं गारंटी लेता हूं। हाँ, यहीं पर आपका ये चैप्टर फिनिश हो जाएगा, पूरा चैप्टर फिनिश हो जाएगा वन शॉट में, कहीं दोबारा आपको ना पढ़ने ना देखने की जरूरत पड़ेगी। सच कह रहा हूं, थोड़ा ध्यान से करेंगे। तो अब तीसरा बॉन्ड कौन सा है सर? इसमें तो आपने बताया कि ट्रांसफर होता है, इसमें आपने बताया कोवेलेंट में शेयरिंग होता है, ये कौन सा नया बॉन्ड है? इसे कहते हैं को, हाँ ये कोऑर्डिनेट बॉन्ड है, बड़ा अजीब सा नाम है ना। तो ये आयनिक और कोवेलेंट बॉन्ड का कॉम्बिनेशन है। कई बार इसको वो डेटिव बॉन्ड भी बोलते हैं। अब ये कैसे बनता है? इसमें शेयरिंग भी होती है। जी हां, इसमें शेयरिंग होती है। इसमें एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन, ध्यान से सुनिएगा, इसमें एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं। किसके साथ करते हैं? लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन के बीच में। हां, इसको थोड़ा सा ध्यान से समझेंगे, टॉपिक के बहुत डिटेल में जाएंगे और एक एक करके तीनों बॉन्ड का मीनिंग, तीनों बॉन्ड के टाइप्स, उनका स्ट्रक्चर कैसे बनता है ये समझेंगे और डिटेल में जानेंगे। आइए स्टार्ट करते हैं। अब आयनिक बॉन्ड के बारे में एक एक करके समझते हैं। तो जब हम आयनिक बॉन्ड करते हैं, मैंने पहले ही बताया नाम है आयनिक मतलब आयंस, और आयन मतलब होता है चार्ज पार्टिकल, वो चाहे पॉजिटिव हो चाहे नेगेटिव हो। अब बात करते हैं आयनिक बॉन्ड है क्या। तो मैंने बताया ionic bond transfer of electron से बनते हैं। किससे? कीवर्ड क्या है? Electron transfer. और किसके बीच में? एक मेटल अपना इलेक्ट्रॉन लूज करता है, ध्यान से सुनिएगा, लूज करता है, और नॉन मेटल क्या करता है? इलेक्ट्रॉन गेन करता है। दोनों मिल जाते हैं और एक बॉन्ड बन जाता है। हम इसे कहते हैं आयनिक बॉन्ड। कैसे बनेगा? फिर से आयनिक बॉन्ड बनेगा एक मेटल के बीच में। मेटल हमेशा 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 इलेक्ट्रॉन लूज करेगा। अब नहीं भूलोगे, अब हमेशा क्या करेगा? इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, क्योंकि मेटल्स क्या होते हैं? डोनर्स होते हैं। सर आपको कैसे मालूम? अरे भाई, जिसके लास्ट शेल में वन, टू या थ्री इलेक्ट्रॉन्स होंगे, किसमें? वैलेंस शेल में, लास्ट शेल में, वो हमेशा इलेक्ट्रॉन्स क्या करेंगे? लूज करेंगे। और लूज करेंगे तो वो डोनर्स हैं, इलेक्ट्रोपॉजिटिव हैं। और नॉन मेटल्स क्या करते हैं? ठीक उल्टा करते हैं। उनके लास्ट शेल में यूजुअली फाइव, सिक्स या सेवन इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? हाँ, फोर वाला भी अलाउड है। ये क्या करते हैं? ये इलेक्ट्रॉन्स क्या करते हैं? गेन करते हैं। अच्छा, ऐसा दोनों क्यों कर रहे हैं भाई? एक लूज कर रहा है, गेन कर रहा है, इसीलिए कर रहे हैं क्योंकि वो अपने आप का स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन अचीव करना चाहते हैं। क्या? क्या? Stable configuration. एक देकर और एक लेकर एक दूसरे को क्या करना चाहते हैं? मजबूत जोड़ बनाना चाहते हैं। और इसी जोड़ का नाम है, यस, इस जोड़ का नाम है इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन, क्योंकि दो अनलाइक चार्जेस हैं, एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव। आपने वैसे भी पढ़ा होगा, unlike charges attract and like charges repel, याद होगा मैग्नेट में भी पढ़ा था हमने। तो ये अनलाइक चार्जेस के अट्रैक्शन की वजह से हो रहा है। अब जो केमिकल कंपाउंड बनेगा किसकी वजह से? इस ट्रांसफर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की वजह से, उसे क्या बोलेंगे? हां, उसे आयनिक कंपाउंड्स बोलेंगे या इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स बोलेंगे। और जो इलेक्ट्रॉन्स आपस में गेन और लूज हो रहे हैं, वो वो जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो कोई लूज कर रहा है और कोई गेन कर रहा है, उसको कहेंगे इलेक्ट्रोवैलेंसी। क्या? इलेक्ट्रोवैलेंसी संख्या है, नंबर है।
अब आता है जब ये बॉन्ड बन रहे हैं तो इस बॉन्ड बनने की कुछ कंडीशंस हैं क्या? हाँ, कंडीशंस हैं। कब इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड्स ज्यादा बनते हैं या कब आयनिक बॉन्ड्स ज्यादा बनते हैं। पहली कंडीशन है आयनाइजेशन पोटेंशियल। सर ये आईपी आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या होता है? अगर किसी के, हाँ, किसी एलिमेंट के आयनाइजेशन पोटेंशियल लो है, इसका मतलब है उसकी कैटायन बनने की, आयंस बनने की चांसेस ज्यादा है, और जब आयंस बनेंगे तो आयनिक बॉन्ड बनेगा। तो क्या है आयनाइजेशन पोटेंशियल क्या है? लो होना चाहिए। If there is low IP, low ionization potential, electrovalent bond बनने की चांसेस ज्यादा है। दूसरा क्या है? Electron affinity. सर ये इलेक्ट्रॉन एफिनिटी क्या होता है? इलेक्ट्रॉन एफिनिटी मतलब होता है कि शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करना। फिर से शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने को कहते हैं इलेक्ट्रॉन एफिनिटी। अगर इलेक्ट्रॉन एफिनिटी हाई होगी, अगेन इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड्स फॉर्म होंगे। और तीसरा और आखिरी चीज है इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। हाँ, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस हाई होने पर भी इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। हाँ हाँ, इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड बनते हैं। आइए कुछ एग्जांपल से समझते हैं कि आयनिक बॉन्ड्स कैसे बनेंगे। पहले एक एग्जांपल है कि मोस्ट आयनिक कंपाउंड अगर मुझसे पूछ लिया जाए, हाँ एमसीक्यू आजकल आ रहे हैं, आपको, आपको पता ही होना चाहिए, तो आप क्या जवाब देंगे? तब आप कहेंगे caesium fluoride. Sir caesium fluoride मैं समझ नहीं पाया। सीसियम मेटल की लिस्ट में, हाँ मेटल की लिस्ट में फर्स्ट जो लिस्ट है, हाँ ग्रुप वन में सबसे लोएस्ट पाया जाता है, जबकि फ्लोरीन जो है वो नॉन मेटल की लिस्ट में सबसे ऊपर पाया जाता है। समझ गए? तो ये मोस्ट मेटेलिक है और ये मोस्ट नॉन मेटेलिक है, दोनों जुड़ जाओ और बन जाओ most, yes most ionic compound. समझ गए? सबसे आयनिक बड़ा कंपाउंड कौन सा है? Caesium fluoride. अब क्वेश्चन आता है सर ये आयनिक कंपाउंड स्टेबल क्यों होते हैं? हाँ, इनके बीच में जो बॉन्ड बन जाता है, जैसे मैंने कहा सोडियम क्लोराइड, हाँ इससे पहले हमने डिस्कस किया था, या मैंने कहा मैग्नीशियम क्लोराइड, इनका बॉन्ड इतना स्टेबल क्यों होता है? मतलब हम हीट करें, एग्जांपल देता हूं, घर में, हमारे घर में नमक पाया जाता है, आप और मैं घर में जो सॉल्ट खा रहे हैं, हाँ आप और मैं जो घर में सॉल्ट खा रहे हैं उसका नाम है NaCl, ठीक है। इसको हीट कर दें, सोचिए मैं इसको क्या करता हूं, हीट कर देता हूं, यहां पर इसको क्या करते हैं, हीट कर देते हैं, क्या होगा? क्या सोडियम अलग और क्लोरीन अलग हो जाएगा? करके देख लेना घर में। अरे नहीं बाबा, सोडियम और क्लोरीन इतने स्टेबल बॉन्ड बन जाते हैं सोडियम क्लोराइड बनने के बाद कि हीट करने के बाद भी दोनों डिसइंटीग्रेट नहीं करते हैं। तो इनका बॉन्ड कैसा है? बहुत स्टेबल बॉन्ड है।
ऐसा नहीं है कि हीट करने से बॉन्डिंग क्या टूट जाएगी, इनका बॉन्ड ब्रेक हो जाएगा, डिकम्पोज नहीं होते हैं। क्यों नहीं होते हैं? क्योंकि इनके बीच में एक strong electrostatic force of attraction है, जो कि अनलाइक चार्जेस की वजह से है। एक पॉजिटिव और एक नेगेटिव चार्ज है, अनलाइक चार्ज है, इसीलिए इसीलिए इनका बॉन्ड कैसा है, स्टेबल है। अगर यही क्वेश्चन मैं पूछूं why they have usually high melting and boiling point, जवाब फिर से यही हो जाएगा कि आयनिक कंपाउंड्स की मेल्टिंग एंड बॉइलिंग पॉइंट्स क्यों उतनी हाई होती है, तो जवाब सेम यही है, क्योंकि आयनिक कंपाउंड स्ट्रॉन्ग बॉन्ड से बने, इलेक्ट्रोस्टैटिक बॉन्ड उनका बहुत स्ट्रॉन्ग है। Again sodium chloride, magnesium chloride हमने एग्जांपल दिया। अब थोड़ा सा स्ट्रक्चर से समझते हैं, ध्यान दीजिएगा, ऑर्बिटल स्ट्रक्चर और इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर, हाँ लुईस डॉट स्ट्रक्चर दोनों देखेंगे। ऑर्बिटल स्ट्रक्चर आपके सिलेबस में नहीं है, हाँ मैं समझाऊंगा जरूर, दिखाऊंगा जरूर, पर आपको क्या करना है, yes board point of view से उसको सिर्फ समझना है। किसकी बात कर रहा हूं? ऑर्बिट स्ट्रक्चर की बात कर रहा हूं, ठीक है। आइए बात करते हैं पहले सोडियम क्लोराइड के स्ट्रक्चर की। जब हम सोडियम क्लोराइड की बात करते हैं तो सबसे पहले हमें पता होना चाहिए sodium chloride, sodium that is Na, mass number 23, atomic number 11। ऊपर जो लिखा होता है जिसे हम सबस्क्रिप्ट सॉरी सुपरस्क्रिप्ट कहते हैं, वो हमारा मास नंबर बताता है, जिसको हम यूजुअली एटॉमिक वेट के नाम से जानते हैं, और नीचे आता है हमारा एटॉमिक नंबर। ये जो एटॉमिक नंबर है यही हमारा प्रोटॉन के बराबर है और यही हमारा इलेक्ट्रॉन के बराबर है। इसका मतलब आया कि हमारे पास कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? 11 इलेक्ट्रॉन्स हैं। हमें इलेक्ट्रॉन से मेन मतलब है, किससे मतलब है? हमें इलेक्ट्रॉन से मेन मतलब है। और इसका मतलब है सोडियम के अगर इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन बताएं तो 2 8 1, सही है। सोडियम का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा 2 8 1। क्यों? 11 है ना, 11 है तो पहली शेल में 2 होगा, के शेल में 2, हाँ के पहली शेल, के शेल में 2, दूसरी शेल में 8 और 1, 2 8 1। तो लास्ट शेल में क्या है? 1 है। बताओ मेटल है कि नॉन मेटल है? हाँ तुमसे पूछ रहा हूं, बताओ। ये 1 देखकर लास्ट शेल में, लास्ट शेल में 1 है, मेटल है कि नॉन मेटल है सोडियम? टाइप करो अभी। चलिए, अगर आपने लिखा है ये मेटल है तो you are absolutely right, sodium एक मेटल है क्योंकि इसकी लास्ट शेल में 1 इलेक्ट्रॉन आ रहा है। अब देखिए ये माइनस क्या शो कर रहा है, यहां माइनस ये शो कर रहा है कि ये लूज करने वाला है। क्या करेगा? अपनी लास्ट शेल में, वैलेंस शेल में जो एक इलेक्ट्रॉन है, देखिए 1 इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, लूज कर जा रहा है, और लूज करते ही क्या बन जा रहा है, सोडियम का आयन बन जा रहा है। हाँ याद रखिए, जैसे ही चार्ज लग जाते हैं ऊपर, ये जो प्लस चार्ज है ये क्या इंडिकेट कर रहा है कि सोडियम एक चार्ज पार्टिकल बन गया है, कैटायन बन गया है। Positive charge ion is called as cation बन गया है।
देखा, तो सोडियम से इलेक्ट्रॉन लूज होने पर याद रखिए मेटल इलेक्ट्रो पॉजिटिव होते हैं, मेटल डोनर्स होते हैं। मेटल क्या करते हैं, अपने इलेक्ट्रॉन लूज कर देते हैं, और इन्होंने एक इलेक्ट्रॉन लूज कर दिया और बन गया Na plus. Clear है, यहां तक क्लियर है। आइए सोडियम एक एटम के रूप में जो आपने अभी देखा Na, और दूसरा है सोडियम का कैटायन। इन दोनों में पहले डिफरेंस देखते हैं क्या होता है। क्या इन दोनों डिफरेंस है कि नहीं है? हाँ भाई डिफरेंस है, मैं आपको पहले डिफरेंस बताऊंगा फिर आगे बढ़ेंगे। सोडियम के एटम का और सोडियम के कैटायन का क्या डिफरेंस है, सबसे पहले देखते हैं। सोडियम के एटम की बात करते हैं तो सोडियम एटम सिल्वर कलर का होता है। हाँ, सोडियम एटम जिसमें मैंने कहा अभी डिस्कस किया 281, क्या 281। और जब इसकी बात करते हैं सोडियम कैटायन की बात करते हैं तो सिर्फ 2 और 8 की बात करते हैं। तो जब हम सोडियम एटम की बात करते हैं ये सिल्वर कलर का होता है और ये क्या है, कैटायन है, पॉजिटिव चार्ज आयन है, कलरलेस होता है। टॉक्सिटी, क्या ये जहरीला है? हाँ भाई, सोडियम एक जहरीला मेटल है, जबकि सोडियम कैटायन टॉक्सिक नहीं है। रिएक्टिव, सोडियम वेरी रिएक्टिव होता है, ये इनरिएक्टिव है, क्योंकि अब इसके पास क्या है, लास्ट शेल कंप्लीट हो गई है। देखो इसकी लास्ट शेल कंप्लीट है, 8 आ चुका है, ऑक्टेट आ चुका है, क्या ऑक्टेट आ चुका है, इसीलिए अब ये लूज गेन नहीं करेगा। वैलेंस इलेक्ट शेल की बात करोगे, इसकी लास्ट शेल इनकम्प्लीट है, देख लो, क्योंकि इसके पास 1 है, इसके पास तो आउटर मोस्ट शेल क्या है, कंप्लीट है। देखिए 8 हो गया ना कंप्लीट, इसीलिए तो ये क्या है, इनरिएक्टिव हो गया है। ये न्यूट्रल होता है। सब क्या न्यूट्रल क्यों होता है ये सर? एटम, एटम एक न्यूट्रल क्यों होता है? एटम न्यूट्रल इसलिए होता है क्योंकि इसमें जितने नंबर ऑफ प्रोटॉन्स होते हैं उतने ही नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, अर्थात इसका पॉजिटिव और नेगेटिव दोनों क्या होता है, बराबर होता है, इसीलिए ये न्यूट्रल होता है। जबकि ये खुद कौन सा चार्ज होगा, पॉजिटिव, इसीलिए तो ऊपर लिखा है प्लस चार्ज, देखिए साफ साफ दिख रहा है यहां पर, तो कैटायन है इसीलिए प्लस चार्ज है। आइए आगे बढ़ जाते हैं। इसका एग्जिस्टेंस ये कंबाइंड स्टेट में पाया जाता है, क्योंकि मैंने कहा सोडियम एक रिएक्टिव मेटल है, रिएक्टिव है तो अकेला कभी भी नहीं पाया जाएगा, किसी न किसी के साथ कंबाइन होकर पाया जाएगा, जबकि ये इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट कर सकता है। कौन? Sodium cation. हो गया डिफरेंस दोनों में? हाँ, काफी ज्यादा डिफरेंस बता दिए ना। अब सोडियम तो समझ गए, और क्लोरीन को भी समझते हैं, तभी तो सोडियम क्लोराइड बना पाएंगे, क्योंकि हमें स्ट्रक्चर बनाना है किसका, सोडियम और क्लोरीन का। सोडियम क्लोराइड घर का नमक बनाना है, सही, घर का नमक है सोडियम क्लोराइड, इसका स्ट्रक्चर बनाना है। पहले हम समझेंगे दोनों के बारे में। अब क्लोरीन की बात करते हैं। अगर आप मुझसे क्लोरीन पूछोगे तो मैं कहूंगा क्लोरीन भी, क्लोरीन भी एक नॉन मेटल है। सर भी का मतलब क्या है? तो भी का मतलब यह है कि क्लोरीन जो है, जरा सा मैं थोड़ा सा बोर्ड बड़ा कर दूं आपके लिए। क्लोरीन की अगर बात करूं तो आपको क्लोरीन आपको जस्ट अपोजिट दिखाई देगा सोडियम के। कैसे? क्लोरीन के मास नंबर की बात करें तो उसका मास नंबर है 35 और इसका एटॉमिक नंबर की बात करें तो इसका एटॉमिक नंबर है 17। नतीजा इसका प्रोटॉन भी 17, इलेक्ट्रॉन भी 17। अब इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन तुमको बतानी है, तुम, हाँ आप लोगों को बतानी है। इस 17 से क्या है, 17 इसका प्रोटॉन है, 17 इसका इलेक्ट्रॉन है, इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन क्या होगा? चलो अगर आप कहते हैं इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ये लिखा क्लोरीन, इसकी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगी 2 8, 2 पहले शेल में, दूसरे शेल में 8, 2 और 8 कितना हो गया 10, और आउटर मोस्ट शेल में हो जाएगा 7। तो अब बताओ क्लोरीन मेटल है कि नॉन मेटल है और क्यों? तो अगर आपने कहा कि सर आउटर मोस्ट शेल में 7 दिख रहा है, आखिरी शेल यही है, तो जो वैलेंस शेल जिसको हम आउटर मोस्ट शेल कहते हैं, अगर उसमें 7 इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हम समझ जाएंगे क्लोरीन एक नॉन मेटल है। क्लियर? तो अब कंफर्म हो गया क्लोरीन नॉन मेटल है। ठीक है, क्लोरीन नॉन मेटल और सोडियम के बारे में अभी डिस्कस किया था कि सोडियम एक मेटल है। अब नॉन मेटल है तो नॉन मेटल्स क्या करते हैं, इलेक्ट्रॉन एक्सेप्ट करते हैं। क्या करते हैं? क्योंकि इन्हें ऑक्टेट बनना है। क्या? इन्हें भी ऑक्टेट बनना है, अपनी आउटर मोस्ट शेल को 8 के बराबर लाना है। तो इसीलिए देखिए एक इलेक्ट्रॉन प्लस कर रहा है, प्लस मतलब ये गेन कर रहा है, ये इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है, क्लोरीन इलेक्ट्रॉन गेन कर रहा है एक इलेक्ट्रॉन। एक ही क्यों कर रहा है? क्योंकि लास्ट शेल में 7 है, 8 मिल जाए बनाने के लिए कितने चाहिए, एक इलेक्ट्रॉन की जरूरत है। देखिए अब Cl minus, ये माइनस साइन क्या इंडिकेट कर रहा है कि ये एनायन बन गया। नेगेटिव चार्ज आयन को कहते हैं एनायन, और all non metals becomes cations. क्या? All non metals becomes cation on gaining electron, याद रखोगे। और इलेक्ट्रॉन्स क्योंकि ये एक्सेप्टर हैं, क्या एक्सेप्टर हैं, इसीलिए हमेशा इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं, याद रखेंगे। आइए अब दोनों में डिफरेंस भी देख लेते हैं, किसके बीच में, क्लोरीन के एटम के बीच में और क्लोरीन के एनायन के बीच में। आइए देखते हैं इन दोनों का डिफरेंस। अगेन कलर की बात करें, क्लोरीन एक येलोइश ग्रीन गैस होती है, हाँ क्लोरीन एक गैस है, जबकि क्लोरीन एनायन क्या है, कलरलेस है। अगेन टॉक्सिटी मतलब जहरीलापन, क्लोरीन एक टॉक्सिक गैस है, जहरीली गैस है, और क्लोरीन क्लोराइड आयंस जो एनायन है वो नॉन टॉक्सिक है। ओडर मतलब महक मतलब स्मेल, ये सफोकेटिंग स्मेल है, इसमें ओडरलेस है।
Again chlorine atom very reactive है, ये इनरिएक्टिव है। सर ये इनरिएक्टिव क्यों है क्लोरीन एनायन? अरे भाई इनरिएक्टिव इसलिए है क्योंकि इसकी आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट हो चुकी है। अरे ऑक्टेट बन गई है ना भाई, यही तो करना चाहते हैं हम लोग, ऑक्टेट बनाना चाहते हैं, आउटर मोस्ट शेल कंप्लीट कर लिया है। इसकी आ, मुझे वैलेंस शेल के बारे में बताओ, तो मैंने बताया इसकी वैलेंस शेल इनकम्प्लीट होगी, इसकी वैलेंस शेल कंप्लीट हो जाएगी क्योंकि इसकी वैलेंस शेल में सेवन है और इसकी वैलेंस शेल में एट आ चुका होगा। आगे ये न्यूट्रल होता है क्योंकि मैंने कहा था जितने प्रोटॉन होते हैं इसके अंदर उतने इलेक्ट्रॉन होते हैं। Every atom is electrically neutral. क्या? Every atom is electrically neutral because number of electron और प्रोटॉन इक्वल होते हैं। जबकि ये नेगेटिव चार्ज है तभी तो माइनस साइन लगा है, है ना माइनस साइन, तो ये इलेक्ट्रिकली नेगेटिव है, ये इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट नहीं करते हैं, ये इंडिपेंडेंट एग्जिस्ट करते हैं। सर ये तो समझ में आ गया। आइए आपको बताया सोडियम के बारे में, सोडियम के कैटायन के बारे में, क्लोरीन के बारे में, क्लोरीन के एनायन के बारे में। अब इनका एक डायग्राम जी किस तरह से इनके बीच में शेयरिंग होती है, ये आप डायग्राम देखिए। देखिए सोडियम का आपने स्ट्रक्चर देखना है, याद रखिए ये स्ट्रक्चर जो ऑर्बिटल स्ट्रक्चर है आपको प्रिपेयर नहीं करना है, ओनली फॉर नॉलेज सेक है। ध्यान दीजिएगा इसमें सोडियम को अब आप देखिए तो आपको पास दिखेगा कि आउटर मोस्ट शेल जो है, जिसको मैं कह रहा हूं लास्ट शेल, वैलेंस शेल में जो इलेक्ट्रॉन मौजूद है वो एक है, देख लीजिए। और ये क्लोरीन है जिसके आउटर मोस्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स है। काउंट करके दिखाता हूं, one two three four five six seven. ये एक इलेक्ट्रॉन यहां इसको वो ट्रांसफर कर देगा। क्या कर देगा? ट्रांसफर कर देगा। सोडियम के पास लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा है, इसीलिए वो लूज करेगा। देखिए इस इलेक्ट्रॉन को लूज कर जाएगा, और जबकि ये क्या करेगा, इलेक्ट्रॉन को गेन कर जाएगा। और अब देखिए स्ट्रक्चर इसमें क्या चेंज आएगा, इसके बाद क्या चेंज आएगा। देखिए इसमें तीन शेल्स दिखाई दे रही हैं, के एल एम। अब इसके पास दो ही शेल बची, देखिए देखा। अब यहां आ जाइए, इसकी तीसरी शेल इनकम्प्लीट थी क्योंकि लास्ट शेल में था सेवन इलेक्ट्रॉन, पर यहां आ जाइए, इसमें देखिए तीसरी शेल में देखिए क्रॉस भी आ गया। क्रॉस क्यों आ गया? ये सोडियम से आ गया। नतीजा क्या हो गया? क्लोराइड आयन क्या हो गया, ये भी कंप्लीट शेल हो गया। तो अब ये तो हो गया ऑर्बिटल स्ट्रक्चर। मेन डायग्राम ये है जो आपको आना ही चाहिए। हाँ, इसे हम कहेंगे क्या, electron dot diagram of sodium chloride. चलिए इसमें क्या खास बात है, देखिए इसको स्ट्रक्चर को आपको ड्रॉ करने आएगा, प्लीज इसको प्रिपेयर कर लीजिए। कैसे बनता है इलेक्ट्रॉन डॉट स्ट्रक्चर या लुईस स्ट्रक्चर? हाँ, जब आपको बोले Lewis structure, Lewis dot structure, तो आपको यही बनाना है। सोडियम क्लोराइड, आपको पता होना चाहिए कि सोडियम की आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं। आपको पता होना चाहिए कि सोडियम की आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन एक्स्ट्रा होता है। कितना? एक इलेक्ट्रॉन। और आपको यह पता होना चाहिए कि क्लोरीन की लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, तो आपको पता होना चाहिए इसमें सेवन होता है। और इसकी बात कर रहा था मैं, सोडियम की बात कर रहा था, तो सोडियम के आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन होता है। तो ये अपना एक इसको देगा, कैसे देगा जरा देखिए तो, Na का सिंगल सर्कल बना हुआ है और Cl में सेवन बने हुए हैं। ध्यान से देखिए तो आपको सात सर्कल्स क्लोरीन के बाहर दिखाई दे रहे हैं। और ये एरो क्या इंडिकेट कर रहा है कि सोडियम अपना एक इलेक्ट्रॉन जो आउटर मोस्ट शेल का है, याद रखिएगा electron dot diagram outer most shell को रिप्रेजेंट करता है। क्या? आउटर मोस्ट शेल को रिप्रेजेंट करता है। इसकी आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, इसकी क्लोरीन के आउटर मोस्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब ये देखिए एक इलेक्ट्रॉन यहां से यहां ट्रांसफर हो रहा है, नतीजा क्या हो जा रहा है, ये एक पॉजिटिव चार्ज आयन में कन्वर्ट हो जा रहा है और ये क्लोरीन नेगेटिव आयन में कन्वर्ट हो जा रहा है। दोनों को जोड़ दिया, बन गया सोडियम क्लोराइड, बन गया सोडियम क्लोराइड। ये है electron dot structure of sodium chloride. क्या हम मैग्नीशियम क्लोराइड का भी बना सकते हैं? हाँ भाई, क्यों नहीं बना सकते हैं मैग्नीशियम क्लोराइड का? मैग्नीशियम क्लोराइड का स्ट्रक्चर देखना होगा तो आपको अब यहां देखना होगा। हाँ, मैग्नीशियम क्लोराइड, जब हम बात करते हैं मैग्नीशियम क्लोराइड की तो आपको देखना होगा Mg। जैसे ही मैग्नीशियम की बात, ओ, स्क्रीन पे क्या कलर चल रहा है, जैसे ही हम बात करते हैं मैग्नीशियम की, हाँ, तो हमको मैग्नीशियम का आयन पता हो, इलेक्ट्रॉन पता होना चाहिए। तो मैग्नीशियम के कॉन्फ़िगरेशन की जब बात करेंगे तो आ जाएगा टू एट टू। इसका मतलब है मैग्नीशियम की आउटर मोस्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं? टू। और हमें जब लुईस स्ट्रक्चर बनाना होता है तो हम सिर्फ आउटर मोस्ट स्ट्रक्चर बनाते हैं। क्या लिखेंगे? Mg और ये दो इलेक्ट्रॉन्स बना देंगे। हाँ, मैंने कहा था आउटर मोस्ट शेल बनाएंगे और ऐसे बनाएंगे। और क्योंकि मुझे मैग्नीशियम क्लोराइड का बनाना है और क्लोरीन का हम लोग स्ट्रक्चर ऑलरेडी जान चुके हैं, क्लोरीन का पढ़ा था हम लोग ने, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हो जाएगी टू एट सेवन। तो इसके पास आउटर मोस्ट शेल में कितने हैं? आउटर मोस्ट शेल में इसके पास हैं सेवन। और जैसे ही सेवन हो जाएंगे तो क्या खास बात हो जाएगी, आइए देखिए। सेवन होने पे क्लोरीन कितना? Seven, one two three four five six और सेवन। अब आ गई एक समस्या खड़ी हो गई, सर पिछली बार तो ये प्रॉब्लम नहीं थी, सर पिछली बार तो ये प्रॉब्लम नहीं थी। क्या प्रॉब्लम नहीं थी? एक ही इलेक्ट्रॉन सोडियम को लूज करना था और एक ही क्लोरीन को गेन करना था। यहां तो यहां तो मैग्नीशियम एक इलेक्ट्रॉन तो लूज करेगा, ये रहा। सर दूसरा क्या होगा? अरे घबराते क्यों, क्लोरीन दो बार आ जाएगा। हाँ आप समझ गए, क्लोरीन लास्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन यहां एक्सेप्ट कर लेगा क्योंकि सेवन उसके पास ऑलरेडी इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन दोबारा क्लोरीन और एक्सेप्ट करेगा, मतलब क्लोरीन का स्ट्रक्चर एक बार और बनेगा। बना दूं नीचे, आइए बनाते हैं, दोबारा क्लोरीन बनाते हैं। इस बार क्लोरीन के पास फिर से लास्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन बनाऊंगा। देख लीजिए सेवन इलेक्ट्रॉन्स तैयार हो गए आपके पास आउटर मोस्ट शेल में, ये रहे सेवन इलेक्ट्रॉन्स। पर पर ये वाला मैग्नीशियम का एक इलेक्ट्रॉन यहां पर आ जाएगा। इस तरीके से क्या हुआ, ध्यान से देखिए, इस तरीके से मैग्नीशियम ने अपने यस दोनों इलेक्ट्रॉन दो क्लोरीन के, हाँ एक नहीं, क्लोरीन के दो इलेक्ट्रॉन्स को, यस दोनों एटम्स को सॉरी शेयर कर दिए। अब आपका स्ट्रक्चर जो है कुछ इस तरीके से बन गया कि आपका क्लोरीन सॉरी आपका मैग्नीशियम तो टू प्लस हो गया, क्या कहते हैं, टू प्लस हो गया, समझ गया ना, दो आयंस। और क्लोरीन क्या हो गया, क्लोरीन्स का चार्ज दो बार आने से क्या हो गया, वो फिनिश हो गया, क्योंकि क्लोरीन एक बार नहीं दो बार आ गया, समझ गया ना। तो क्लोरीन्स दो बार आने से क्या हो गया, टू टाइम्स आने से ये वैल्यू ट्वाइस होने से क्लोरीन की क्या हो गई, बराबर हो गई। आप इसको लिख सकते हैं M G C L two. क्या कहते हैं, आइए क्या कहते हैं देखते हैं कैसे हमारे पास ये बना। आइए बुकिश में देखते हैं किस तरीके से हम लोग इसको करते हैं। जैसे हम बात करेंगे मैग्नीशियम क्लोराइड की, तो कुछ इस तरीके से मैग्नीशियम क्लोराइड आएगा। Mg ने क्लोरीन को एक बार नहीं दो बार आना पड़ा। आइए तीसरा और आखिरी डायग्राम देखते हैं। याद रखिएगा इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम आपको स्वयं करना है। आइए अब देखते हैं कैल्शियम ऑक्साइड को। जैसे हम बात कैल्शियम की बात करते हैं तो कैल्शियम के आउटर मोस्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, क्योंकि इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है टू एट एट टू, ठीक है। ये रहा कैल्शियम का इलेक्ट्रॉन। लास्ट शेल में देखिए कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो मैंने कहा हमेशा जो इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम होता है वो लास्ट शेल को रिप्रेजेंट करता है। तो लास्ट शेल में दो इलेक्ट्रॉन्स हैं। ऑक्सीजन की लास्ट शेल में कितने इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, सिक्स, क्योंकि ऑक्सीजन का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होता है टू सिक्स टू सिक्स। तो लास्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन, देखिए एक दो तीन, चार, पांच, छह, तो एक ही बार में ऑक्सीजन को दोनों इलेक्ट्रॉन्स मिल जाएंगे एक ही बार में। तो ये टू प्लस हो गया और ये टू माइनस हो गया। माइनस क्यों, ये देख लीजिए, दो इलेक्ट्रॉन इसने गेन कर लिया, बन गया CaO। क्या? CaO, calcium oxide. Very clear, पक्का? आइए अब समझते हैं कब कब ऑक्सीडेशन होता है, कब कब रिडक्शन। क्या दोनों अलग अलग होते हैं? ऑक्सीडेशन और रिडक्शन क्या अलग अलग होता है? मैं कहूंगा नहीं, ये हमेशा साथ में होता है, एक ही बार में हो जाता है। तो जब कोई इलेक्ट्रोपॉजिटिव एटम है, अर्थात कोई मेटल है, हाँ मैंने बताया था मेटल हमेशा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होता है, वो ऑक्सीडेशन कर जाता है। क्या करता है? मेटल्स के अंदर ऑक्सीडेशन हो जाती है। मेटल्स होते हैं इलेक्ट्रोपॉजिटिव और जो नॉन मेटल्स होते हैं वो इलेक्ट्रोनेगेटिव होते हैं। उनके साथ क्या होता है? उनके साथ रिडक्शन हो जाता है। तो इसीलिए इन दोनों को कहते हैं रिडॉक्स। अरे भाई रीड, आर ई डी पढ़ो ना, रिडक्शन और ऑक्सीडेशन को जोड़ दो तो बन गया rid, R E D, reduction oxidation. आइए एक एग्जांपल समझते हैं, सोडियम क्लोराइड के एग्जांपल से फिर से समझते हैं। हाँ अभी तो मैंने डायग्राम दिखाया था सोडियम क्लोराइड का, इलेक्ट्रॉन डायग्राम दिखाया था ना, और फिर से समझते हैं। तो जब हम सोडियम क्लोराइड की बात करते हैं तो ये रहा सोडियम क्लोराइड। जरा रिएक्शन ध्यान से देखिए, ये एक बहुत सिंपल सा रिएक्शन है सोडियम क्लोराइड का। Two N A plus C L two gives two N A C L. ये तो बहुत आसान रिएक्शन है कि सोडियम और क्लोरीन कंबाइन हो गए, बन गया सोडियम क्लोराइड। पर ये तो केमिकल रिएक्शन है। अब इसके पीछे क्या हुआ? हाँ, इसके पीछे क्या ऑक्सीडेशन हुआ, कहां रिडक्शन हुआ, आओ उसको समझते हैं। आइए अब इस रिएक्शन को समझना है। ये टू एन ए कैसे बना पहले ये समझें, फिर ये सी एल टू कैसे बना ये समझें। तो टू एन ए बना ऐसे, देखिए जरा ध्यान से, प्लीज ध्यान से देखिए। सोडियम की बात करते हैं तो सोडियम एक मेटल है, मेटल है तो इलेक्ट्रॉन लूज करेगा, तो इसलिए देखिए क्या हो रहा है, लूज कर रहा है दो इलेक्ट्रॉन। क्यों दो क्यों सर? अरे भाई टू चाहिए ना मुझे, बैलेंसिंग के लिए टू चाहिए ना, इसीलिए दो इलेक्ट्रॉन, ये प्लस लिखा है मैंने यहां पर, प्लस टू इलेक्ट्रॉन। तो मेटल्स हमेशा इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं और इलेक्ट्रोपॉजिटिव होते हैं दे अंडरगो ऑक्सीडेशन। कहां लिखा था ये लाइन? ये देखिए कहां लिखी थी line, they undergo oxidation. Metal मतलब इलेक्ट्रोपॉजिटिव, वो क्या होते हैं? ऑक्सीडेशन। हो गया ऑक्सीडेशन, आपके सामने है, सोडियम मेटल है। सिमिलरली नॉन मेटल्स क्या कर जाते हैं? रिडक्शन। वो क्या करते हैं? गेन कर जाते हैं इलेक्ट्रॉन। देखिए क्लोरीन दो इलेक्ट्रॉन गेन कर जा रहा है, नतीजा रिडक्शन हो गया। तो ऑक्सीडेशन रिडक्शन हो गया एक साथ, तो एक ही रिएक्शन है, दोनों एक साथ चल रहा है। अब आते हैं ये उस रिएक्शन का हाँ कंक्लूजन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, इस रिएक्शन का कंक्लूजन है, थोड़ा ध्यान से देखिएगा। आप देखेंगे कि एक ही साथ दोनों हो रहा है। सोडियम जो कि सोडियम मेटल के रूप में है, यहां पर देख लीजिए, ठीक है, पहले बन जाता है सोडियम आयन, ये रहा, चार्ज लग गया, हमने इसे बोलते हैं सोडियम का कैटायन बन गया। तो हमने बताया मेटल्स हमेशा क्या करते हैं, ऑक्सीडेशन हो जाते हैं, मेटल्स अंडरगो ऑक्सीडेशन। अब आइए क्लोरीन की बात करें। क्लोरीन क्या कर रहा है? क्लोरीन नॉन मेटल है, आप जानते हैं क्लोरीन नॉन मेटल है। दो नॉन मेटल, ध्यान से समझिएगा प्लीज, क्योंकि इस पर बेस्ड क्वेश्चन आने वाले हैं। हाँ, आपको रिएक्शन दे देगा, आपसे पूछेगा कि ऑक्सीडेशन का रिएक्शन है कि रिडक्शन का रिएक्शन है, हाँ ये आपको आना चाहिए। तो नॉन मेटल है क्लोरीन, और देखिए क्या बन जा रहा है, क्लोरीन का एनायन बन जा रहा है। चलिए एक पहचान हो गई, पहचान ये हो गई कि मेटल्स क्या करेंगे, ऑक्सीडेशन करेंगे, बन जाएंगे कैटायन, ठीक है। मेटल याद करेंगे, बन जाएंगे कैटायन, क्या होगा, ऑक्सीडेशन। नॉन मेटल ध्यान से देख लीजिए, मैं लिख रहा हूं ऊपर आपके लिए, क्या होगा, बन जाएंगे एनायन, क्या होगा, मैं लिख रहा हूं आर रिडक्शन। क्लियर, क्लियर, पक्का, ये हो गया रिडॉक्स रिएक्शन। तो इसका मतलब है कि एक साथ रिडक्शन और ऑक्सीडेशन टेक प्लेस करता है, जवाब है यस, क्योंकि कोई एक अगर लूज करेगा, जैसे मैंने कहा सोडियम लूज कर रहा है तो कोई एक गेन भी तो करना चाहिए इलेक्ट्रॉन, तभी तो बराबर होगा, और कोई एक क्या करेगा, गेन करेगा, ठीक है। तो जो इलेक्ट्रॉन लॉस कर रहा है, तो इलेक्ट्रॉन लॉस कौन करता है, रिड्यूसिंग एजेंट। इसका मतलब हमारा रिड्यूसिंग एजेंट कौन है, मेटल। तो मेटल्स हमेशा क्या होते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं। मैं कलर चेंज करके लिख दे रहा हूं ताकि आपको याद रहे। मेटल्स हमेशा क्या होते हैं, रिड्यूसिंग एजेंट। मैं लिख दे रहा हूं R E D, reducing agent. Non metals क्या होते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। याद रहेगा आपको। तो मेटल्स रिड्यूसिंग एजेंट होते हैं, क्या करते हैं, कैटायंस बन जाते हैं ऑक्सीडेशन के प्रोसेस से, ध्यान रखेंगे आप। और नॉन मेटल्स क्या करते हैं, ऑक्सीडाइजिंग एजेंट होते हैं, गेन करने पर क्या बन जाते हैं, रिडक्शन हो जाता है और एनायन बन जाते हैं, ठीक है। आइए एक और एग्जांपल देखते हैं। इस बार एग्जांपल जो है वो है एक ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। कैसे मालूम चला सर आपको ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है? देखिए O3 लिखा हुआ है। ऑल द एलिमेंट्स, यहां all the compounds which add oxygen, क्या विच ऐड ऑक्सीजन और रिमूव हाइड्रोजन आर ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। फिर से या तो ऑक्सीजन ऐड करे या हाइड्रोजन रिमूव करे, उन दोनों को कहते हैं क्या? ऑक्सीडाइजिंग एजेंट। जैसे कि मेरे केस में Fe2O3, oxygen है, ऑक्सीजन ऐड कर रहे हैं तो ये ऑक्सीडाइजिंग एजेंट है, और ये कौन है? मेटल है, एल्युमिनियम अकेला रिड्यूसिंग एजेंट है। अब देखिए ऑक्सीजन इसका यहां से क्या हो जाएगा? गायब। सर कहां गया? ये ऑक्सीजन इसका उठ के उठ के एल्यूमिनियम के पास चला गया, तो ऑक्सीजन इसका खत्म हो गया, इसीलिए इसको कह रहे हैं रिड्यूस्ड हो गया, इसके साथ रिडक्शन हो गया। जबकि एल्यूमिनियम के साथ क्या हुआ? ऑक्सीजन उसने गेन कर लिया। देखिए यहां एल्यूमिनियम में ऑक्सीजन नहीं है, यहां पे आते ही ऑक्सीजन आ गया, तो यहां पे क्या हो गया? ऑक्सीडेशन। समझ गए? क्लियर है? आइए एक बार आगे बढ़ते हैं। तो हर रिएक्शन में एक ऑक्सीडेशन और एक रिडक्शन साथ में चलेगा। अब आते हैं एक और बॉन्ड पढ़ते हैं, नाम है कोवेलेंट बॉन्ड। सर ये कैसा बॉन्ड है? तो एक ऐसा बॉन्ड जो शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। क्या क्या क्या? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन से बनता है। इसमें नॉन मेटल और नॉन मेटल का इन्वॉल्वमेंट होता है, मेटल इसमें नहीं होता है। ऐसे बॉन्ड को हम लोग कहते हैं कोवेलेंट बॉन्ड। ठीक है, कीवर्ड क्या है इसमें? नॉन मेटल नॉन मेटल होता है। ठीक है, और दूसरा कीवर्ड है शेयरिंग। क्या कीवर्ड है इसमें? शेयरिंग ऑफ इलेक्ट्रॉन होता है। याद रखिएगा, जब कोई एलिमेंट्स जिनकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी, कीवर्ड याद रखो, जिसकी इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस क्या हो, एक जैसी हो, क्या हो, एक जैसी हो, या वो नॉन मेटल्स एक जैसे टाइप के हो। जैसे ऑक्सीजन और ऑक्सीजन के बीच में जब बॉन्ड बनेगा तो ऑक्सीजन नॉन मेटल है, ये एक भी अगेन नॉन मेटल है, तो ये क्या बन जाएगा? Covalent bond. सिमिलरली नाइट्रोजन और नाइट्रोजन के बीच में बॉन्ड बनेगा तो भी एक कोवेलेंट बॉन्ड होगा। या तो सिमिलर होंगे, या ये दोनों नॉन मेटल सेम होंगे जिसे हम कहते हैं सिमिलर होंगे, या इन दोनों के बीच में इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस कम होगा, दोनों का इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस या तो सेम होगा, तो ये बन जाएंगे कोवेलेंट बॉन्ड। एग्जाम्पल के रूप में हाइड्रोजन का, H2 का, ऑक्सीजन का, नाइट्रोजन का। जब हम हाइड्रोजन की बात करते हैं, इसमें एक इलेक्ट्रॉन शेयर होता है, कितना? वन इलेक्ट्रॉन शेयर होता है, इसे हम कहते हैं सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड। क्या क्या क्या? Single covalent bond. ऑक्सीजन में दो इलेक्ट्रॉन शेयर होता है, इसे डबल कोवेलेंट बॉन्ड कहते हैं। और तीसरा, नाइट्रोजन में तीन इलेक्ट्रॉन शेयर करते हैं, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड, ठीक है। तो covalent bond double, sorry single, double और ट्रिपल। हाँ, चौबल नहीं होता है <laughs> ऐसा कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है जहां चौबल, चौबल मतलब फोर, फोर इलेक्ट्रॉन शेयरिंग हो। ये जो नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं इन्हीं का नाम है कोवेलेंसी। क्या कीवर्ड बोला? Covalency. Covalency is the number of electrons that are shared. Covalent bond बनाने में जो शेयर्ड हो रहे हैं इलेक्ट्रॉन्स उनको कहते हैं कोवेलेंसी। अच्छा, कोवेलेंट बॉन्ड दो टाइप के हो सकते हैं, पोलर और नॉन पोलर। सर ये पोलर क्या है, नॉन पोलर क्या है, और इसका कुछ एग्जांपल से समझ में आएगा। जब हम बात करते हैं पोलर की तो इसका मतलब है पोल्स होंगे, जैसे नॉर्थ पोल, साउथ पोल, हाँ है ना, पोल्स हैं। यहां पर है पॉजिटिव पोल, नेगेटिव पोल, जिसमें बायपोल होगा वो पोलर होंगे। सर ये क्या है, बायपोल क्या है और नॉन पोलर क्या है, पहले एक एक करके समझते हैं, ठीक है। पहले बात करते हैं ये नॉन पोलर क्या होता है। आइए पहले समझते हैं नॉन पोलर का मतलब है। तो अगर क्या हो, शेयरिंग हो इलेक्ट्रॉन्स की, और शेयरिंग कैसी हो, इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड हो। कीवर्ड याद रखिए, शेयर करना है इलेक्ट्रॉन्स और वो बराबर बराबर डिस्ट्रीब्यूट करना है, तो तो नॉन पोलर बन जाएगा, क्योंकि पोल्स पैदा ही नहीं होंगे उनके अंदर, पॉजिटिव और नेगेटिव पोल्स पैदा ही नहीं होंगे। और क्या खास बात है, इनमें सेपरेशन ऑफ चार्ज नहीं होगा। क्या सेपरेशन ऑफ चार्ज नहीं होगा? जो ये मॉलिक्यूल बनेंगे वो सिमेट्रिक टाइप के मॉलिक्यूल बनेंगे, इलेक्ट्रिकली मॉलिक्यूल्स क्या कैसे होंगे, न्यूट्रल होंगे। आइए एक एग्जांपल से मैं आपको दिखाता हूं। हाँ, एग्जांपल से आप समझ जाएंगे, अभी एग्जांपल से समझ जाएंगे आप। यहां देखते हैं एक एग्जांपल में, ये पेज का कलर बैकग्राउंड ब्लैक कर दे। हम्म, हाँ, आइए समझते हैं एग्जाम्पल से। हम बात कर रहे हैं एक ऐसा कंपाउंड, एक ऐसा एलिमेंट जिसमें कि आ, एक ऐसा कंपाउंड, जैसे हमने एग्जांपल दिया अभी थोड़ी देर पहले, अभी हमने एग्जांपल दिया जस्ट, हाँ अभी हमने एग्जांपल दिया नॉन पोलर का। नॉन पोलर में देखा हम लोग ने कि हाइड्रोजन बनाना है या क्लोरीन बनाना है या ऑक्सीजन बनाना है, तो हमें क्या करना पड़ेगा। आइए अगर हम बात करें हाइड्रोजन की, H2 की बात करें, तो हाइड्रोजन कैसे बना होगा, H प्लस H से बना होगा। अब हाइड्रोजन की बात करेंगे तो हाइड्रोजन की आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, दूसरा हाइड्रोजन इसकी भी आउटर मोस्ट शेल में एक इलेक्ट्रॉन है, क्योंकि पहली ही शेल इनकम्प्लीट है और पहली शेल में मैक्सिमम कितने इलेक्ट्रॉन हो सकते हैं, दो। तो ये दोनों क्या करेंगे, ये दोनों अपने इलेक्ट्रॉन्स शेयर करेंगे। क्या करेंगे? शेयर करेंगे। अब देखिए, ध्यान से देखिए, यहां पर ये दो इलेक्ट्रॉन्स दोनों के, इस वाले हाइड्रोजन के लिए भी ये दो इलेक्ट्रॉन्स मौजूद हैं और इस वाले हाइड्रोजन के लिए बीच में भी है। तो इस स्ट्रक्चर को क्या कहेंगे? Symmetrical structure. सिमेट्रिकल है ये बॉन्ड, ठीक है ना। सिमेट्रिकल क्यों है? सिमेट्री फॉर्म और ये देखिए इक्वल लाइंस में कट किया जा सकता है, समथिंग विच इज इक्वली, ठीक है, उसे कहते हैं सिमेट्रिकल है। तो ये सिमेट्रिकल बॉन्ड बन रहे हैं, बॉन्ड बिटवीन सिमिलर, क्या बॉन्ड बिटवीन सिमिलर एटम बन रहे हैं। ये भी हाइड्रोजन, ये भी हाइड्रोजन। क्या दूसरा एग्जांपल दूं? हाँ, ये एग्जांपल है सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड का, सिंगल कोवेलेंट का। डबल कोवेलेंट भी देख लेंगे, हाँ डबल कोवेलेंट भी देख लेते हैं। आइए डबल भी देख लेते हैं। डबल का एग्जांपल लेता हूं ऑक्सीजन का। जब हम ऑक्सीजन की बात करते हैं तो ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में, हाँ आउटर मोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। जरा ध्यान से देखिएगा, कितना मैंने कहा, आउटर मोस्ट शेल में सिक्स इलेक्ट्रॉन होते हैं। आप देख पा रहे होंगे कि अब दोनों ही हाइड्रोजन, सॉरी दोनों ही ऑक्सीजन के आउटर मोस्ट शेल में सिक्स सिक्स इलेक्ट्रॉन है। अब दो और ये दो क्या करेंगे? शेयर कर देंगे। ध्यान दीजिएगा, शेयर करेंगे, बन जाएंगे क्या? हम्म, बन जाएंगे ओ। देखिए अब शेयर करते समय क्या हो जाएगा, जो इनके कॉमन इलेक्ट्रॉन्स हैं वो बीच में आ जाएंगे। इसे हम कहते हैं शेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स, ठीक है। और बाकी बचे इलेक्ट्रॉन्स कहां रहेंगे? बाकी इलेक्ट्रॉन्स एज इट इज, ध्यान दीजिएगा, बाकी इलेक्ट्रॉन्स एज इट इज। छह में से दो इलेक्ट्रॉन्स इसने शेयर कर दिए इस वाले एटम ने, और छह वाले इसने कर दिए, छह में से दो इसने कर दिए। अब दोनों के बीच में जो बॉन्ड बन गया वो कुछ इस तरीके से बना। अगर ध्यान से देखेंगे तो ये एट का एक कंप्लीट शेल बन गया। एट हो गए इस वाले ऑक्सीजन में, और इस वाले ऑक्सीजन में भी क्या हो जाएंगे, एट ही होंगे। चेक करके देख लीजिए। तो ये जो दो दो इलेक्ट्रॉन शेयर कर रहे हैं ये डबल बॉन्ड का एग्जाम्पल है। क्या? डबल कोवेलेंट बॉन्ड का एग्जाम्पल है। क्या ट्रिपल भी बन सकता है? हाँ भाई ट्रिपल बन सकता है। किसके बीच में? ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा, ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड बन जाएगा नाइट्रोजन के बीच में। हाँ, नाइट्रोजन में क्या होगा, लास्ट शेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, देख लीजिए, लास्ट शेल में पांच इलेक्ट्रॉन्स होते हैं और पांच को आठ बनाने के लिए क्या करना पड़ेगा, दोनों को ये तीन तीन इलेक्ट्रॉन्स क्या करने पड़ेंगे, कॉमन करने पड़ेंगे, शेयर करने पड़ेंगे। समझ गए, नतीजा बन जाएगा। ये जो तीन इलेक्ट्रॉन्स इसके पास हैं और ये जो तीन इलेक्ट्रॉन्स इसके पास हैं, दोनों इसको क्या करेंगे, शेयर कर लेंगे। देख लीजिए, इसकी शेल में देखेंगे तो आठ हो चुका होगा क्योंकि कॉमन हो जाएगा ये थ्री और ये थ्री। इसे हम कहेंगे ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। पर ये तीनों एग्जांपल जो मैंने आपको दिखाए, डबल कोवेलेंट बॉन्ड दिखाया, सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड दिखाया, ये रहा single covalent bond, double covalent bond और ये रहा ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड। तीनों में क्या हुआ है, लाइक एटम्स हैं। क्या लाइक एटम्स हैं, नाइट्रोजन नाइट्रोजन है, ऑक्सीजन ऑक्सीजन है, इसीलिए ये सब बेसिकली नॉन पोलर है। क्या है, नॉन पोलर है, क्योंकि इनमें पोल्स फॉर्म नहीं हो रहा है। नॉन पोलर में स्ट्रक्चर जो होता है वो सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर होता है। ठीक है, आइए और क्या खास बात होती है, इलेक्ट्रिकली ये न्यूट्रल भी होते हैं। क्या सारे नॉन पोलर ऐसे ही होते हैं, सिर्फ सिमिलर एटम्स के होते हैं? नहीं, डिसिमिलर एटम्स के भी होते हैं, बट स्ट्रक्चर क्या होगा उसका, उसका मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर सिमेट्रिकल होगा, अर्थात कट इनटू इक्वल हाफ्स हो जाएगा। ठीक है ना, और इलेक्ट्रिकली क्या होंगे, वो न्यूट्रल होंगे। अब आता है सर ये पोलर कोवेलेंट क्या होते हैं सर? हाँ, पोलर मतलब पोल्स। हाँ, तो पोलर जब बनते हैं तो जो शेयर्ड पेयर होते हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते हैं। जो बीच में कॉमन पेयर दिखाया था ना, शेयर्ड पेयर, वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूट नहीं होते हैं और इनमें चार्ज डेवलप हो जाता है। There is separation of charge, दोनों तरफ क्या होते हैं, चार्जेस डेवलप हो जाते हैं और उस चार्ज की वजह से क्या होता है, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। क्या इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस पैदा होता है। वो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस जितना हाई होगा उतना ज्यादा चांसेस है पोलर कोवेलेंट कंपाउंड बनने की। पोलर बॉन्ड बनने का सबसे बड़ा रीजन है हायर द इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस। हाँ, पॉलस, हाँ लाइनस पॉलिंग है ना, ने एक स्केल बनाया था ना, हाँ, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस बताने का। तो इलेक्ट्रोनेगेटिविटी जो शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ अट्रैक्ट करने की पावर होती है, क्या शेयर्ड पेयर को अपनी तरफ इलेक्ट्रॉन्स अट्रैक्ट करना चाहते हैं, इस ताकत को कहते हैं इलेक्ट्रोनेगेटिविटी। और इलेक्ट्रोनेगेटिव डिफरेंस इसमें बहुत ज्यादा होता है, इसी से बनते हैं पोल्स। ठीक है, तो अब आता है ये कोवैलेंसी क्या होती है सर? हाँ भाई, कोवैलेंसी क्या है, व्हाट इज कोवैलेंसी? तो मैंने अभी बताया, कोवैलेंसी बताता है कितने, what is covalency? Covalency number होता है, किसका? नंबर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स जो शेयर्ड पेयर्स में बनने में मदद कर रहे हैं। थोड़ी देर पहले बताया सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड होता है हाइड्रोजन में, एक एग्जांपल देकर डायग्राम देके दिखाया आपको कि एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे थे हाइड्रोजन में। डबल कोवेलेंट बॉन्ड में कितने शेयर हो रहे हैं, दो दो हो रहे हैं, जैसे एग्जांपल ऑक्सीजन डायग्राम में दिखाया। और ट्रिपल कोवेलेंट बॉन्ड दिखाया जैसे नाइट्रोजन, जिसमें तीन तीन इलेक्ट्रॉन, चौबल नहीं होता है और आगे भी नहीं होता है। ठीक है, अब आता है वर्ड आयनाइजेशन क्या होता है सर? तो एक ऐसा प्रोसेस, एक ऐसा प्रोसेस जो कोवेलेंट कंपाउंड्स को आयंस में कन्वर्ट कर देता है। ठीक है, आयंस बन रहे हैं, याद रखिएगा, आयनिक कंपाउंड्स की बात नहीं कर रहा हूं, कोवेलेंट कंपाउंड्स की बात कर रहा हूं। ठीक है, आइए अब एक एग्जांपल से समझते हैं एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल को। हाँ, मैंने अभी डायग्राम दिखाया था, अब आपको फिर से डायग्राम दिखाने समझ में आएगा। सबसे पहले देखिए, एक हाइड्रोजन मॉलिक्यूल जो कि एक नॉन पोलर है। सर आपको कैसे मालूम ये नॉन पोलर है? मैंने बताया नॉन पोलर किसके बीच में बनते हैं, वो कंपाउंड्स के बीच में बनते हैं जिनके बीच में इलेक्ट्रिकल चार्जेस नहीं होते हैं, न्यूट्रल होते हैं, और जिनके बीच में पोल्स डेवलप नहीं होते हैं, सेपरेशन ऑफ चार्ज नहीं होता है, और जो शेयर्ड पेयर होते हैं वो इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं। क्या शेयर्ड पेयर इक्वली डिस्ट्रीब्यूटेड होते हैं? जैसे आप हाइड्रोजन को देखिए, हाइड्रोजन का स्ट्रक्चर बिफोर कॉम्बिनेशन, हाँ लास्ट शेल में वन इलेक्ट्रॉन होते हैं, भाई पहली शेल ही लास्ट शेल होती है हाइड्रोजन की, आप तो जानते ही हैं। और ये रहा दूसरा हाइड्रोजन एटम, एक सिंगल हाइड्रोजन एटम ये रहा, एक ये रहा। अब दोनों को क्या करना है, कंबाइन करना है। देखिए कंबाइन करेंगे तो दोनों के पास क्या आ गए, एक एक करके पहली शेल कंप्लीट। क्योंकि एक एक सिंगल शेयर कर रहा है इसीलिए एक सिंगल डैश से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, एक सिंगल डैश लाइन से रिप्रेजेंट कर रहे हैं, ये शो करने के लिए कि ये सिंगल कोवेलेंट बॉन्ड है। कैसी लाइन है, एक सिंगल लाइन है। ठीक है, अब आता है क्लोरीन की बात करते हैं। तो क्लोरीन अगेन क्लोरीन क्लोरीन दोनों साइड क्लोरीन लेना है। क्लोरीन की आउटर मोस्ट शेल देखिए, कॉम्बिनेशन से पहले लास्ट शेल में सेवन इलेक्ट्रॉन्स हैं, आप देख ही पा रहे हैं। दूसरा क्लोरीन है, लास्ट शेल में ये दो क्लोरीन एटम है। अब जब कंबाइन कर जाएंगे, देखिए ये जो सेवेंथ वाला इलेक्ट्रॉन था, ये देखिए छह हैं इधर, सिक्स हैं इधर और सिक्स हैं इधर, ये जो बीच में है ये ये कॉमन बन जाएगा। कॉमन क्यों कह रहा हूं, क्योंकि जब इसको ये इंक्लूड करेगा तो ये खुद एट बन जाएगा, देखिए, और जब ये इसको अपने में इंक्लूड करेगा ये भी एट बन जाएगा। तो ऐसा करने से क्या हो रहा जा रहा है, ये जो है, ये जो बीच वाले हैं, इन्हें हम कहते हैं शेयर्ड पेयर। क्या बोलते हैं, शेयर्ड पेयर, क्योंकि ये लोग दोनों शेयर करेंगे। ये वाला इलेक्ट्रॉन क्लोरीन एटम ये भी इसको शेयर करेगा और ये वाला भी इसको शेयर करेगा, दोनों के बीच में। समझ गए? आइए अगेन, क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर हो रहे हैं, क्योंकि एक एक इलेक्ट्रॉन दोनों शेयर कर रहे हैं, इसीलिए इसका नाम है single covalent bond once again. एक और एग्जांपल देता हूं जिसमें कि दो डिसिमिलर एटम्स हैं, फिर से बोल रहा हूं, अलग अलग एटम्स हैं, सिमिलर एटम्स नहीं है। जैसे क्लोरीन क्लोरीन सिमिलर था, नाइट्रोजन नाइट्रोजन सिमिलर था, ऑक्सीजन ऑक्सीजन सिमिलर था, तो वो नॉन पोलर बन रहे थे। अब ये डिसिमिलर है, जैसे कार्बन भी है क्लोरीन भी है, कार्बन और क्लोरीन, ध्यान से देखिएगा। कार्बन की बात करते हैं, कार्बन की आउटर मोस्ट शेल में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, जरा देखिए ध्यान से। तो कार्बन के आउटर मोस्ट में चार इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, इलेक्ट्रॉन वन टू थ्री फोर, चार इलेक्ट्रॉन्स हैं। क्लोरीन की लास्ट शेल में सेवन होते हैं, ये तो हम लोग जानते ही हैं, सेवन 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 सेवन। ये तो हो गया, अभी कंबाइन नहीं किया है, बिफोर कॉम्बिनेशन। देखिए नाम क्या है, कार्बन टेट्राक्लोराइड, मतलब कार्बन एक है पर क्लोरीन कितने हैं, चार, चार है, वन टू थ्री फोर। कंबाइन कर दें चारों को, आओ कंबाइन करते हैं। देखो कंबाइन करते ही देखिए स्ट्रक्चर क्या बन गया। हाँ, इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम आपको आना चाहिए, इट इज इंपॉर्टेंट because आपको ड्रॉ करने को आएगा। ठीक है, देखिए कंबाइन करने के बाद क्या हो गया, इस कार्बन को देखें, कार्बन को देखते हैं तो उसके पास आठ इलेक्ट्रॉन हो गए। चेक करिए, आठ हो गए, काउंट करके दिखा दूं, चार क्रॉस हैं और चार डॉट्स हैं, तो क्रॉस और डॉट्स मिला करके कार्बन के पास आठ हो गए। सर क्लोरीन, हाँ भाई क्लोरीन में भी आठ हो गए, छह तो ऑलरेडी हैं इसके पास, पर ये देखिए छह और ये दो आठ, छह और ये दो आठ, तो क्लोरीन ने भी अपना काम कर लिया, शेयरिंग करके अपने अपने आप को ऑक्टेट बना लिया। देख लीजिए कार्बन भी ऑक्टेट बन गया, आठ हो गया, स्टेबल कॉन्फ़िगरेशन, और क्लोरीन भी आठ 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 हो गए। समझ गए, सबने एक एक इलेक्ट्रॉन शेयर किया। ये सब है पोलर, नॉन पोलर। सर ये नॉन पोलर क्यों है? अगेन देखिए स्ट्रक्चर कैसा है, एकदम सिमेट्रिकल स्ट्रक्चर है। हाँ, इक्वल शेयरिंग हो रही है सब तरफ, अनइक्वल शेयरिंग नहीं है। इसीलिए जब इक्वल शेयरिंग होती है, सेपरेशन ऑफ चार्ज नहीं होता है, इसका जो मॉलिक्यूल है वो एक सिमेट्रिकल मॉलिक्यूल है, इसीलिए ये क्या है, ये एक नॉन पोलर है। अब पहचान जाओगे क्योंकि इसमें पोल्स प्रोड्यूस नहीं हो रहे हैं, सेपरेशन ऑफ चार्जेस नहीं हो रहा है। आइए आइए अब आगे बढ़ते हैं और आपको पोलर का दर्शन कराते हैं। ये पोलर समझ लोगे तो बहुत क्लियर हो जाएगा। हाँ, नाम है वाटर का मॉलिक्यूल, थोड़ा ध्यान से देखिएगा, पोल समझना बहुत जरूरी है, उसको ऊपर उठा लो, पोल समझना बहुत जरूरी है। पोलर, पोलर में सेपरेशन ऑफ चार्ज होगा, पोलर में जो मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन है वो हाई होगा, और सबसे इंपॉर्टेंट चीज कि क्योंकि ये पोलर है तो पोल्स डेवलप होंगे, इलेक्ट्रोनेगेटिविटी डिफरेंस दोनों एटम्स के बीच में हाई होगा। तो पानी किससे बना है? मैं कहूंगा पानी बना है एच टू ओ से।
मतलब हाइड्रोजन भी है और ऑक्सीजन भी है। आइए देखें, बिफोर कॉम्बिनेशन, कंबाइन करने से पहले हाइड्रोजन की पहली शेल में एक इलेक्ट्रॉन, इलेक्ट्रॉन किससे रिप्रेजेंट कर रहे हैं? इस क्रॉस से रिप्रेजेंट कर रहे हैं। ऑक्सीजन की आउटर मोस्ट शेल और छह इलेक्ट्रॉन, देख लीजिए one two three four five six, छह इलेक्ट्रॉन है, सही है। अगेन हाइड्रोजन दो बार आया था, H2 है तो इसलिए H दो बार है, एक, एक यहां पर, एक H यहां पर। अब ये तो हो गया बिफोर कॉम्बिनेशन, कंबाइन करे से पहले। अब दोनों को करते हैं कंबाइन। चलिए कंबाइन करते हैं, ध्यान से देखिएगा, स्ट्रक्चर देखिए, यहां हाइड्रोजन आ गया, ये रहा, बीच में ऑक्सीजन है और यहां रहा दूसरा हाइड्रोजन। बहुत टिपिकल चीज नहीं है, बहुत सिंपल है, आप बस स्ट्रक्चर को कॉपी कर दीजिए। देखिए अब ऑक्सीजन को ध्यान से देखिए तो आप देखेंगे कि ऑक्सीजन के पास आठ हो गए, हो गए आठ, छह खुद के इलेक्ट्रॉन्स और एक हाइड्रोजन को यहां से लिया इलेक्ट्रॉन, एक यहां से लिया, हो गया। अब ये हाइड्रोजन के साथ क्या हुआ, इसका भी शेल कंप्लीट हो गया। कैसे, आइए इसको भी शेल देखें। इसके पास है एक इलेक्ट्रॉन खुद के और एक इसने ऑक्सीजन का शेयर किया। देखिए ब्लू कलर से मैंने बनाया है, यहां पे भी देख लीजिए, यहां पर भी देख लीजिए, ये वाला हाइड्रोजन का भी पहला शेल जो कि दो है। हाँ हाइड्रोजन की तो पहली शेल ही दो होती है ना, बस उसको दो कंप्लीट करना होता है। हो गया, बन गया स्ट्रक्चर। तो इसे हम क्या कहेंगे, इसे कहेंगे पोलर, हाँ पोलर, इसे कहेंगे पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स, क्योंकि इसमें पोल्स डेवलप हो जा रहे हैं। हो गया है। कुछ रीजन कि क्यों, बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, रीजन भी बन सकता है, इस पे बेस्ड क्वेश्चन आ सकता है, आपसे क्वेश्चन पूछ सकता है, वाई करके क्वेश्चन पूछ सकता है। हाँ छोटे टिपिकल क्वेश्चन के लिए ध्यान दीजिएगा। कॉमन रीजंस आपको बार बार मिलेंगे, कॉमन पॉइंट्स आपको बार बार मिलेंगे, याद करने की, रटने की कोशिश मत करिएगा। क्वेश्चन जैसे ये बनेगा, क्वेश्चन ये बनेगा कि why electrovalent compounds are made of ions या why they are hard solids. तो रीजन सबका दोनों का एक ही है, because they have strong electrostatic force of attraction. क्योंकि आयनिक कंपाउंड्स में आयंस होते हैं और पॉजिटिव और नेगेटिव आयंस होने की वजह से इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन ज्यादा स्ट्रांग होता है। यही चीज कोवेलेंट कंपाउंड में क्वेश्चन बन सकता है कि कोवेलेंट कंपाउंड्स में मॉलिक्यूल्स होते हैं, कोवेलेंट कंपाउंड्स ज्यादातर सॉलिड्स के रूप में होते हैं या लिक्विड्स के रूप में होते हैं। या यह भी रीजन आ सकता है कि why covalent compounds are soft solids. क्या सॉफ्ट सॉलिड? तो रीजन क्या है, because इनका जो फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है वो वीक होता है, they have weak force of attraction, और वो आयंस के बीच में नहीं है, मॉलिक्यूल्स के बीच में है। Again melting and boiling point इनका हाई क्यों होता है, वाई को इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स have high melting boiling point, same reason है, फिर से स्ट्रॉन्ग फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है और इस फोर्स ऑफ अट्रैक्शन को ब्रेक करने के लिए ज्यादा एनर्जी की जरूरत पड़ती है। यहां पर का उल्टा कर दो, इनका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन वीक होता है, इसीलिए कम एनर्जी की जरूरत पड़ती है। इसका melting and boiling point low होता है। Electrical conductivity, usually electrovalent compounds electrical conductors होते हैं, सॉलिड स्टेट्स में नहीं होते हैं। किस स्टेट में नहीं होते हैं? सॉलिड स्टेट में ये कंडक्ट नहीं करते हैं। जैसे sodium chloride, sodium chloride solid state में कंडक्ट नहीं करता है, पर सोडियम क्लोराइड को जैसे ही सॉल्यूशन ऑफ सोडियम क्लोराइड बना देंगे, जैसे ही सोडियम क्लोराइड इन वाटर बना देंगे, एक्वस सॉल्यूशन जिसे हम बोलते हैं बना देंगे, तो ये गुड कंडक्टर बन जाता है। क्यों? तो सॉलिड स्टेट में क्या होता है? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, जबकि सॉल्यूशन स्टेट में क्या होता है, इसमें आयंस जो होते हैं वो प्रोड्यूस हो जाते हैं और आयंस मोबाइल होते हैं, आयंस चार्ज होते हैं। इसीलिए जो सॉल्यूशन स्टेट में या मॉल्टन स्टेट में दे कंडक्ट इलेक्ट्रिसिटी। और ये क्यों नहीं कंडक्ट करते हैं? क्योंकि इनमें आयंस होते ही नहीं है, नो फ्री आयंस। जब आयंस ही नहीं होंगे काम खत्म। चलो, इलेक्ट्रोवेलेंट कंपाउंड्स किससे बने होते हैं? आयन से बने होते हैं, बता चुका हूं। और इसमें क्या होता है, जब इलेक्ट्रिक करंट पास करते हैं non polar nature of covalent compounds को, तो वो कभी भी आयनाइज नहीं करते हैं। क्यों नहीं करते हैं? क्योंकि उनके अंदर आयंस ही नहीं होता है। याद रखिएगा, नॉन पोलर की बात कर रहा हूं, जैसे कि ऑक्सीजन का एग्जांपल दिया था, हाइड्रोजन का एग्जांपल दिया था, क्लोरीन का एग्जांपल दिया था। जबकि पोलर वाले जो कंपाउंड्स होते हैं वो आयंस बन सकते हैं। याद रखिएगा, किसमें बनते हैं? सिर्फ पोलर, सिर्फ पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स आयनाइज करते हैं, अर्थात आयंस में ब्रेक होते हैं। कब ब्रेक होते हैं आयंस में? जब ये सोल्यूशन स्टेट में आते हैं, जैसे कि हमारा पानी HCl, सॉरी वाटर। वाटर क्या है? एक पोलर कोवेलेंट कंपाउंड है। जैसे इसमें एसिड मिलाते हैं ये हाइड्रोनियम और क्लोरीन आयंस में ब्रेक हो रहा है, तो आयंस में ब्रेक होने को कहते हैं ionization. When polar covalent compounds dissociate or break down into ions, it is called as ionization. समझ गए? पोलर कोवेलेंट कंपाउंड्स ही आयंस बनते हैं। ठीक है, डिफरेंस समझ में आ जाएगा, क्वेश्चन रीजंस बन जाएगा। सॉल्युबिलिटी मैंने बता दिया, polar covalent sorry electrovalent compounds पानी में सॉल्युबल होते हैं। क्यों पानी में सॉल्युबल होते हैं? क्योंकि जो पानी, वाटर जो है वो एक पोलर कंपाउंड है। क्या है वो? वो एक पोलर कंपाउंड है। उसके अंदर एक एबिलिटी है, वो है क्या कि वो इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को, क्या, it decreases the electrostatic force of attraction.
अर्थात वो आयंस प्रोड्यूस कर सकता है। कीवर्ड क्या है? It helps to produce free ions. उसके अंदर एबिलिटी होती है क्या करने की? इलेक्ट्रोस्टैटिक फोर्स को कमजोर करने की। जो नेगेटिव और पॉजिटिव चार्ज के जो फोर्स होते हैं उसको वो कमजोर कर, कर सकता है। कौन कर सकता है? पानी। कमाल का प्रोडक्ट है, यूनिवर्सल सॉल्वेंट इसीलिए है। भाई पानी एक ऐसा सब्सटेंस है, पानी एक ऐसा कंपाउंड है हमारे नेचर में जो लगभग हर चीज दुनिया की घुला लेता है, अपने अंदर डिसॉल्व कर लेता है, because of the unique property of polar compound. क्या है वो? एक पोलर कोवेलेंट कंपाउंड है। समझ गए ना? अच्छा, कोवेलेंट कंपाउंड्स क्या होते हैं? पानी में सॉल्युबल नहीं होते हैं। हाँ, polar covalent compounds organic solvents, हाँ जैसे टॉल्यून, नाम सुना है टॉलीन? अरे केरोसिन तो नाम सुना होगा भाई, हाँ उसमें डिसॉल्व हो जाते हैं। समझ गए ना? पोलर कोवेलेंट कोवेलेंट कंपाउंड्स जो होते हैं वो ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स में डिसॉल्व हो जाते हैं। समझ गए? जैसे केरोसिन भी हो सकता है। आगे रेट ऑफ रिएक्शन की बात करें तो covalent compounds, sorry electrovalent compounds में रेट ऑफ रिएक्शन बहुत फास्ट होता है, स्पीड रिएक्शन होता है। क्यों रिएक्शन तेज होता है? क्योंकि इसमें आयंस फ्री होते हैं। इसमें रेट ऑफ रिएक्शन स्लो होता है क्योंकि इसमें आयंस नहीं होते हैं, मॉलिक्यूल्स होते हैं, और मॉलिक्यूल्स आप जानते हैं स्लो रिएक्ट करते हैं। चलो अगला आखिरी बॉन्ड, तीसरा बॉन्ड। तो दो बॉन्ड हमने पढ़ लिया। पहला शेयरिंग की वजह से होता है, मैंने बताया कोवेलेंट बॉन्ड। दूसरा ट्रांसफर इलेक्ट्रॉन्स की वजह से होता है, हमने डिस्कस किया इलेक्ट्रोवेलेंट बॉन्ड। अब तीसरा जो इन दोनों से मिला के बनने वाला है, नाम है कोऑर्डिनेट बॉन्ड या डेटिव बॉन्ड। एक ऐसा बॉन्ड जो कि sharing a pair of electron, क्या कीवर्ड है? एक इलेक्ट्रॉन नहीं, पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स पूरे, एक pair of electrons entirely by one of the combining atom, ठीक है ना? जैसे कि हाइड्रोनियम आयंस, हाँ H three O plus ions या अमोनियम आयंस। दो एग्जांपल दे दिया। क्या आप मुझे एक एग्जांपल दे सकते हैं other than this two? Give one example. हाँ लाइव बैठे हो तो अभी बताओ मुझे क्या एग्जांपल बताना है, एग्जांपल ऑफ कोऑर्डिनेट बॉन्ड। चलिए कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनने की कुछ कंडीशंस है, कुछ शर्तें हैं। क्या शर्त है? पहली शर्त है कि one of the two atoms must have at least one lone pair. Sir ये लोन पेयर क्या होता है? आओ लोन पेयर समझाते हैं। अगर आप देखेंगे H, water बना रहा हूं, ठीक है, वाटर बना रहा हूं, वाटर बना रहा हूं, तो H ये रहा, ध्यान से देखिएगा, मैंने बनाया आपके लिए वाटर। सर कहां बना वाटर? स्ट्रक्चर को ध्यान से देखो तो आपको वाटर दिखाई देगा। आपको इसमें दिखेगा ये रहा हाइड्रोजन, ये रहा हाइड्रोजन। अब इसमें देखिए ये दो लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं। कहां है सर लोन पेयर? ये ये इसको कहते हैं लोन पेयर। मैं ब्लैक कलर से दिखाता हूं, इसको कहते हैं लोन पेयर। ये जो दिख रहा है ये ये ये, तो क्या होना चाहिए? वन लोन पेयर होना कंपलसरी है। लोन पेयर मतलब दो इलेक्ट्रॉन्स साथ में हो और किसी से कंबाइन न किए हो। लोन होना चाहिए मतलब अकेला, पेयर होना चाहिए जो साथ में होना चाहिए। ये दो इलेक्ट्रॉन देखिए, ये दो इलेक्ट्रॉन्स, ये दो लोन पेयर है, ये भी एक लोन पेयर है, इसे कहते हैं लोन पेयर। तो हाइड्रोनियम मतलब पानी में भी होते हैं और अमोनिया में भी होते हैं। क्या समझ गए? क्लियर है? A pair of electron, lone pair का मीनिंग बता रहा हूं, देखिए, a pair of electron which is not shared, क्या ना करता हो, किसी से शेयर ना करता हो, उसे कहते हैं हम लोग lone pair. What is lone pair? दूसरा क्या होना चाहिए इसके लिए? दूसरा होना चाहिए एक दूसरा एटम जिसके पास at least a pair of electron का कमी हो, जैसे कि hydronium ions, sorry hydrogen ions. इसके पास एक भी क्या है, इलेक्ट्रॉन शेल कंप्लीट नहीं। देखिए ना H plus है, अर्थात एक सिंगल इलेक्ट्रॉन भी नहीं है, वो भी लूज कर गया है ये। देखिए ना H plus है, तो क्या नहीं है, शॉर्ट ऑफ, इसके पास डेफिशिएंसी है एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स की और इसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है। अब इन्हीं के बीच में बॉन्ड बनने वाला है। किसके बीच में, समझ गए ना? जिसके पास लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, एक वो एलिमेंट है मतलब एक कंपाउंड है, और एक आयन है, एक एटम है जिसके पास क्या है, है ही नहीं पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स। समझ गए? तो a bond between an ion, किसके बीच में, एक आयन के बीच में, जो कि हमारे एग्जांपल में है हाइड्रोजन, और दूसरा है एक एटम ऑफ पोलर कोवेलेंट, जैसे मेरे एग्जांपल में है वाटर। तो H2O और H, अगर इनको जोड़ा जाए तो बन जाएगा H3O plus. क्या कहते हैं? ये रहा वाटर पोलर कोवेलेंट और ये रहा हाइड्रोजन का आयन, दोनों को जोड़ देंगे बन जाएगा हाइड्रोनियम। ये हमारा है कैसा कंपाउंड, कोऑर्डिनेट कंपाउंड। आइए कोऑर्डिनेट कंपाउंड की जब बात करते हैं तो उसमें अगेन एक डोनर होगा, मतलब ऑब्वियस बात है जो डोनेट करेगा, है ना। जो डोनेट करता है बेसिकली वो एक कंप्लीट कंपाउंड होता है, और दूसरा कौन होता है, एक एक्सेप्टर होता है। एक्सेप्टर कौन होता है, वो आयन होता है, ठीक है ना। अच्छा, बॉन्ड का सिंबल क्या है, देखिए कुछ एरो लगा हुआ है कुछ इस तरीके से, कोऑर्डिनेट बॉन्ड का सिंबल है ये arrow. Again structure of हम लोग structure of ammonia, sorry hydronium ions कर रहे हैं। हाइड्रोनियम आयंस के स्ट्रक्चर के लिए आप देखिए H plus का स्ट्रक्चर आपको मालूम ही है, हाइड्रोनियम आयंस का लुईस स्ट्रक्चर और वाटर का स्ट्रक्चर भी आपको मालूम है। वाटर के लास्ट शेल में हो गया ऑक्सीजन, सॉरी ऑक्सीजन का स्ट्रक्चर हो गया, ओ के लास्ट शेल में सिक्स हो गया। आइए दोनों को कंबाइन करते हैं। देखिए ये रहा, मैंने अभी स्ट्रक्चर पहले दिखाया था, ये देखिए ये रहा शेयर्ड पेयर। क्यों? क्योंकि ये पेयर हाइड्रोजन के साथ और ऑक्सीजन के साथ शेयर कर रहा है, और ये वाला पेयर भी देखिए शेयर कर रहा है, ये वाला पेयर और ये वाला पेयर। बचा कौन? ये वाला पेयर, ओ ऊपर वाला और ये नीचे। इन दोनों को कहते हैं हम लोग लोन पेयर। क्या बोलते हैं इन दोनों को? ये रहा देखिए लोन पेयर, ये भी नीचे वाला भी लोन पेयर है, ये भी लोन पेयर है। अब आते हैं इसी लोन पेयर में, इसी लोन पेयर में क्या होगा, कंबाइन कर जाएगा hydrogen ion. H plus ions एक लोन पेयर के साथ कंबाइन कर जाएगा, बन जाएगा कोऑर्डिनेट बॉन्ड। चलिए दी अनशेयर्ड पेयर, क्या अनशेयर्ड पेयर को हम लोग क्या नाम से जानते हैं? लोन पेयर, क्योंकि ये लोन पेयर है, ठीक है। इसी लोन पेयर में क्या होता है, एक हाइड्रोजन आयंस आके कंबाइन कर जाता है। कंबाइन करता है तो हम लोग एक सिंबल लगाते हैं वेज का, ठीक है, ये सिंबल लगा देते हैं वेज शेप। चलिए the hydrogen ion spontaneously adds to one और दी, देखिए डायग्राम को ध्यान से देखिएगा, ये स्ट्रक्चर है आपका वाटर का, ध्यान से देखिए ये स्ट्रक्चर है वाटर का, और ये रहा हाइड्रोजन आयन का H plus. हाइड्रोजन आयन है मतलब इसके अंदर कोई भी इलेक्ट्रॉन नहीं है। हाँ भाई प्लस चार्ज दिख रहा है, क्या मत पता चल रहा है कि एक इलेक्ट्रॉन था वो भी क्या हो गया, इसने लूज कर दिया, तभी तो प्लस है। अब देखिए क्या हो जा रहा है इस लोन पेयर के साथ, ये रहा लोन पेयर नीचे वाला, ये है लोन पेयर, याद है ना, ये लोन पेयर है, इसके साथ देखिए ये H कंबाइन कर जा रहा है, ये H यहां पर लोन पेयर के साथ कंबाइन कर जा रहा है, बन जा रहा है। देखिए H3 हाइड्रोनियम आयंस बन जा रहा है। हम लिख सकते हैं H3O plus hydronium ions. क्या हम अमोनियम भी बना सकते हैं? हाँ भाई, क्यों नहीं बना सकते हैं? हाइड्रोनियम हो गया तो अमोनियम भी हो जाएगा। आप अमोनियम देखते हैं। अमोनियम के लिए देखिए अगेन पहले अमोनिया आना चाहिए हमारे पास। सबसे पहले अमोनिया की बात करते हैं। अमोनिया में क्या है देखिए NH3, ये रहा NH3। नाइट्रोजन की लास्ट शेल में पांच इलेक्ट्रॉन, एक दो तीन चार पांच, पांचों सर्कल बने हुए हैं, पांच इलेक्ट्रॉन्स हैं। अब हाइड्रोजन कंबाइन हो रहा है, पहला हाइड्रोजन एक दो तीन, तो NH3 हो गया, अमोनिया तो कंफर्म हो गया, अमोनिया बन गया NH3 बन गया। अभी भी देखिए एक लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन है, ये देख लीजिए अनशेयर्ड पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसी पे ये हाइड्रोजन क्या हो रहा है आयन, इसी में हाइड्रोजन आयन जिसको हम प्रोटॉन कह रहे हैं इसमें ऐड हो जाएगा। देखिए यहां पर ऐड हो गया, और बन गया अमोनियम। ठीक है, तो एक कोवेलेंट बॉन्ड जिसमें पहले से ही है उसी में कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है, अर्थात कोवेलेंट बॉन्ड के होने के बाद ही, कोवेलेंट बॉन्ड होने के बाद ही कोऑर्डिनेट बॉन्ड बनता है। कंडीशन दो पूरी करनी है। पहला कंडीशन यह है कि एक आयन होना चाहिए, हाँ एक प्रोटॉन होना चाहिए जिसके पास एब्सेंस ऑफ इलेक्ट्रॉन हो, और दूसरा कंडीशन क्या होना चाहिए, लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन होना चाहिए, एक पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन जो कि अनकंबाइंड हो। जब ये दोनों शर्तें पूरी होंगी तभी बनेगा इस तरह से कोऑर्डिनेट बॉन्ड। आइए हाइड्रोक्सिल को भी समझ सकते हैं, OH माइनस आयन इलेक्ट्रॉन्स। इसमें क्या होने वाला है, इसमें पानी जो H plus H two O है, इसमें से हाइड्रोजन को H plus को दिखा रहे हैं, ठीक है, H plus को रिमूव कर रहे हैं। ध्यान से देखिएगा, ये रहा वाटर का बॉन्ड, ध्यान से देखिए ये वाटर का बॉन्ड है H2O है कंप्लीट H2O, ठीक है, H2O, hydrogen एक, हाइड्रोजन दो, कैसे निशान है, ये रहा हाइड्रोजन का, ये रहा हाइड्रोजन का, सिंगल सिंगल क्रॉस लगा हुआ है हाइड्रोजन का, और ऑक्सीजन के लास्ट शेल में six, one two three four five six. अब इसमें से क्या कर रहे हैं, इसमें से एक एक हाइड्रोजन को सिर्फ आयन को रिमूव कर देना। देखिए H plus इसको रिमूव कर दे रहे हैं, सिर्फ इसको रिमूव कर दे रहे हैं, क्या बन जा रहा है देखिए OH माइनस, ठीक है ना, OH माइनस। देखिए अभी भी शेल में आठ है, ध्यान दीजिए लास्ट शेल में आठ है कि नहीं है, आठ है, और OH माइनस हो गया। यही है नेगेटिव आयंस बनाना, ठीक है, hydroxyl ions, structure of hydroxyl ion. याद रखिएगा आपको इलेक्ट्रॉन डॉट डायग्राम आना चाहिए, आप स्वयं करिए। हो सकता है देखने में आपको लग रहा है अरे सर इतना आसान है, हाँ मैं कह रहा हूं आसान है, बट जब तुम लगाओगे तब मैं मानूंगा कि ये सच में आसान है। हाँ, आपके लगाने से आपका कंसेप्ट और स्ट्रांग होगा और बेटर होगा, और इसी तरीके से सारे लेसन्स को फिनिश करने के लिए आपको करना पड़ेगा सब्सक्राइब sirtarunrupani. हाँ, मैं आपके लिए ढेर सारे एक्सक्लूसिव कंटेंट लाता हूं और सारे मेजर सब्जेक्ट्स को आपको इसी चैनल पे हम यहीं कवर कर रहे होते हैं। एक विश्वास, एक यकीन आपको दिला सकता हूं कि अगर आपने ईमानदारी से वो सब फॉलो किया जो हम आपके लिए बना रहे हैं, और इतनी ढेर सारी, यस, ढेर सारे कंटेंट्स एक ही चैनल पर एक ही प्लेस पर ला रहे हैं, तो आपको यकीन करना पड़ेगा, जो हम कह रहे हैं उसको फॉलो करना पड़ेगा, रिलीजियसली फॉलो करना पड़ेगा। जैसे आपके सुपीरियर्स ने, हाँ, जो अभी जो करंट सेशन 23 पास आउट हैं, जो बहुत सारे सुपरस्टार्स हैं जिन्होंने 98 प्लस परसेंट पाया है, बहुत सारे ऐसे मेरे सुपरस्टार्स हैं जिन्होंने 98 प्लस परसेंट स्कोर किया था, उन सब की जर्नी इसी तरीके से आपकी तरह ही स्टार्ट हुई थी। हाँ, आपकी तरह ही मेरे साथ यस स्टार्ट हुई थी, और मैं यकीन दिला सकता हूं कि आपको भी आपकी मंजिल तक मैं ले जाऊंगा। यकीन दिलाता हूं कि आपको करनी है शिद्दत से, ईमानदारी से, फोकस होकर के मेरे साथ पढ़ाई, और इधर उधर भटकना नहीं है, क्योंकि अगर आप भटके इधर उधर, मैं मैं तब भी आपका साथ नहीं छोड़ूंगा। तो चलिए इसी विश्वास के साथ, इसी शिद्दत के साथ और बने रहिए SirTarunrupani के साथ। आपको एक्सक्लूसिव कंटेंट एब्सोल्युटली फ्री मिलने वाले होते हैं। हाँ, यहां पर आपको एक ऐप मिल रहा है, SirTarunrupani नाम का ऐप हमारा। यस, क्या करेंगे, कहां मिलेगा ऐप? अरे भाई प्ले स्टोर में जाओ, टाइप करो SirTarunrupani. हाँ लिखो S I R sir T A R U N Tarun Rupani. हाँ, हम इसे कहते हैं प्यार से स्टार। कैसे? एस सर से, टी ए तरुण से और रूपानी से आर, तो स्टार आप हैं, इसीलिए मेरे सच्चे सुपर स्टार्स। तो इसी विश्वास के साथ कि हम ढेर सारे आपके साथ इसी बोर्ड के करंट सेशन 24 बोर्ड के सारे latest videos absolutely free upload कर रहे हैं और आपको करना है।